जय हिंद प्यारे विद्यार्थियों, SIDDHI VINAYAK SANGARIA की इस ऑनलाइन प्रस्तुति में आज के इस दूसरे सत्र में आपका फिर से स्वागत है। पहले सत्र में हमने पढ़ लिया था कि कबीरदास जी का परिचय, पाठ परिचय और इसके अतिरिक्त आठ दोहे हमने उनके पढ़ लिए थे। विशेष कैसे लिखा जाता है, संदर्भ तथा प्रसंग में क्या लिखा जाता है, वो सारी बातें हमारी हो चुकी है विद्यार्थियों। अब हम अगले दोहे की ओर बढ़ते हैं और यहाँ भी पुनः जहाँ जहाँ हमें आवश्यकता होगी हम पुनः से विशेष की या संदर्भ और प्रसंग की चर्चा करते रहेंगे और अपनी बात को आगे बढ़ाते रहेंगे। आप भी जो आपकी समस्याएं अध्ययन के दौरान आती हैं, जहां आपको कोई बात समझ में नहीं आती, आप कमेंट करें। कमेंट के माध्यम से आप अपनी बात को रख सकते हैं, पूछ सकते हैं और निश्चित रूप से उसका आपको उत्तर दिया जाएगा। आपके सब प्रश्नों को, समस्याओं को हल करने का प्रयास किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डॉक्यूमेंट्री। दोहा है हमारा, बहुत दिनन की जोवती बाट तुम्हारी राम, जीव तरसे तुझ मिलन के मन नाही विश्राम। दूसरा दोहा है, मूरिख संग न कीजिए लोहा जलन तिराह, कदली सीप भुजंग मुख एक तिहु जीव भाई। तो कबीरदास जी का के ये दो दोहे यहाँ संकलित किए गए हैं। कठिन शब्दार्थ की बात करें तो जोवती अर्थात देखती हूँ, प्रतीक्षा करती हूँ, बाट यानी मार्ग, बाट जोहना मार्ग देखना, रास्ता देखना, प्रतीक्षा करना, राम परमात्मा। कबीर ने राम शब्द का प्रयोग किया है, लेकिन उन्होंने राम शब्द का प्रयोग निर्गुण ईश्वर के रूप में किया है। उन्होंने राम के सगुण रूप की उपासना नहीं की है। जीव अर्थात जीव, मन, प्राण या आत्मा। तुझ तुझे, विश्राम यानी चैन या धैर्य, मूर्ख मूर्ख तिराई तैरता है, कदली केले का वृक्ष, सीप सीपी जिसमें मोती बनता है उसे सीप कहा गया है, भुजंग अर्थात सर्प, तिहु अर्थात तीनों भई प्रकार या रूप बनते हैं। तो चलिए विस्तार से हम अध्ययन करते हैं। संदर्भ और प्रसंग की विशेष कोई बात यहाँ बताने लायक नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी हम बात करें। जब हमने दो दोहों को संकलित किया है विद्यार्थियों, तो दोनों की में जो मुख्य बातें हैं वो हमने यहाँ लिख दी है। देखिए, एक हमने यहाँ लिखा है कि इसमें कबीर ने परमात्मा रूपी प्रियतम के वियोग में व्याकुल विरहिणी आत्मा बनकर अपनी अधीरता का वर्णन किया है, और द्वितीय दोहे में कबीर मूर्ख के संग का संग न करने का संदेश दे रहे हैं। संगति के प्रभाव को टाला नहीं जा सकता, इससे अज्ञानियों से दूर रहना ही अच्छा है, ये बात बताई है। तो इस तरह से हम संदर्भ की बात लिख सकते हैं। संदर्भ में अगर एक दोहा है तो एक की बात लिखें, दो हैं तो दोनों की बात अवश्य लिखी जानी चाहिए विद्यार्थियों।
ताकि हमें परीक्षक पूरे अंक दे सके। व्याख्या, व्याख्या में क्या है? परमात्मा रूपी प्रियतम, अर्थात हमने पहले बात की कि जो निर्गुण काव्य है, ज्ञानाश्री, ज्ञानाश्री शाखा है या ज्ञान मार्गी जो है, संत काव्य जो है, उसमें आत्मा अर्थात जीवात्मा को प्रियतमा, प्रेमिका या पत्नी के रूप में चित्रित किया गया है और ईश्वर को प्रेमी या पति के रूप में चित्रित किया गया है। तो परमात्मा रूपी प्रियतम अर्थात परमात्मा रूपी पति से आत्मा रूपी प्रेयसी या पत्नी बिछड़ी हुई है। अर्थात हम जो जीव में, हम मनुष्यों के अंदर, पशु पक्षियों के अंदर, अन्य जो भी सजीव जो भी चीजें हैं, उन सब के अंदर एक जीव निवास करता है, एक आत्मा निवास करती है विद्यार्थियों। और वो आत्मा है अपने पति अर्थात प्रियतम परमात्मा से बिछुड़ कर इस धरती पर, इस भौतिक संसार में आ जाती है। तो वो बिछुड़ी हुई रहती है तो उसे बड़ा कष्ट होता है। वह निवेदन करती कर रही है कि उसे प्रियतम की बाट देखते देखते बहुत दिन बीत गए हैं। अपने ईश्वर के, अपने पति के रास्ता देखते, राह देखते, प्रतीक्षा करते हुए बहुत समय बीत गया है, किंतु अभी तक प्रियतम के मिलन की जो पावन घड़ी है वो नहीं आई है। आत्मा कहती है कि हे राम, हे मेरे प्रियतम, हे मेरे ईश्वर, मेरा मन बड़ा व्याकुल और अधीर हो रहा है, वह तुमसे मिलने को तरस रहा है। अतः आप मुझे अपनाकर विरह वेदना से मुक्त कर दीजिए, कि आप मुझे इस सांसारिक कष्ट से दूर कर दी, सांसारिक कष्ट को, विरह वेदना, सांसारिक कष्ट को मिटा दीजिए। जीव तर से तुझ मिलन को, जीव अर्थात मेरी आत्मा है वो तुमसे मिलने के लिए तरस रही है। मन ना ही विश्राम, और मन, मेरे मन में भी विश्राम नहीं है। तो आत्मा है वो परमात्मा से मिलने के लिए बड़ी व्याकुल हो रही है। तो अतः आप अपना विरह वेद अपनाकर, मुझे अपनाकर विरह वेदना से मुक्त कर दीजिए। पहले दोहे का भाव। अब दूसरे दोहे में देखिए विद्यार्थियों, संगति का प्रभाव किस तरह से हमारे ऊपर पड़ता है वो बताया गया है। तो संगति के प्रभाव को यहाँ बताया गया है कि किस कैसे लोगों से दूर रहना चाहिए। तो क्या लिखा गया, मुरिस संग न कीजिए, मुरिस अर्थात मूर्ख, संग न कीजिए का साथ कभी मत कीजिए। लोहा जल न तिराही, लोहा है जल में कभी भी नहीं तैरता है, लोहा जल में कभी भी नहीं तैरता है। उसी प्रकार जो अज्ञानी लोग हैं वो भी परमात्मा तक पहुंचने का रास्ता कभी नहीं बता सकते हैं, अर्थात वो कभी भी हमें सीधे रास्ते नहीं लेके जाएंगे। जो मूर्ख लोग होंगे वो हमें सच्चा मार्ग, सद्भाव का मार्ग कभी नहीं दिखाएंगे। इसके बाद कवि ने एक दृष्टांत दिया है, क्या लिखते हैं, कदली सीप भुवंग मुख एक बूंद तिहु भाई, कि जिस तरह से जो स्वाति नक्षत्र की एक बूंद है, वो स्वाति नक्षत्र के जल की एक बूंद कदली अर्थात केले केले के ऊपर गिरती है तो उसका कपूर बनता है। सीप, सीपी में गिरती है तो उससे मोती बनता है और भुजंग अर्थात सांप के मुख में गिरती है तो उसका विष या जहर बन जाता है। तो जैसी संगति होगी वैसा ही परिणाम मिलता है, अर्थात हम जैसे व्यक्तियों के साथ रहेंगे वैसा ही हमें वो व्यक्ति अपनी संगति से बना देगा, वो हमें अच्छे मार्ग पर नहीं ले जा पाएगा। क्योंकि विद्यार्थियों ये ध्यान रखना कि अच्छी संगति का साथ करना मुश्किल होता है, वो हम जल्दी से नहीं सीख पाते, लेकिन बुरी संगति का को अपनाना आसान होता है, उसे हम बड़ी जल्दी अपना लेते हैं। तो जिस आयु वर्ग में आप लोग हैं उस आयु वर्ग में संगति का प्रभाव बहुत जल्दी होता है, इसलिए हमें अपनी संगत सोच समझ कर रखनी चाहिए कि हम कैसे लोगों के साथ अपनी संगति रख रहे हैं। तो यहाँ कवि ने तीन जो चीज़ें हैं, एक तो केला, दूसरा सीप और तीसरा सर्प, इन तीनों पर स्वाति नक्षत्र के बूंद की जल का अलग-अलग परिणाम होता है, उसके माध्यम से संगति का हमारे ऊपर क्या प्रभाव है उसको यहाँ इंगित किया है। विशेष की बात करें तो यहाँ आत्मा और परमात्मा के नित्य संबंध को लौकिक प्रेम में ढालकर कबीर ने प्रेम के को ज्ञान और योग साधना से सुगम और सुखदाई मार्ग बताया है। कुसंग से बचने और ईश्वर प्रेमियों की संगति करने का संदेश दिया है। प्रथम दोहे में सांग रूपक अलंकार है। विविध भाषाओं के शब्दों का सहज मेल कथन को प्रभावी बना रहा है। वियोग श्रृंगार रस की हृदयस्पर्शी छवि अंकित हुई है और द्वितीय दोहे में उपदेशात्मक शैली का प्रयोग हुआ है। इसके अलावा विशेष की एक और बात करें विद्यार्थियों तो देखिए ये जो दोहा है दूसरा और इसकी जो दूसरी पंक्ति है, कदली सीप भुवंग मुख एक बूंद तिहु भाई, ऐसी ही इससे मिलता जुलता ही एक दोहा रहीम दास जी भी जी ने भी लिखा है। तो वहां भी वो यही बताते हैं कि स्वाति नक्षत्र की एक बूंद है वो इन तीनों पर गिरती है तो उसके तीन अलग अलग परिणाम होते हैं। तो जब हम कबीर के दोहे की व्याख्या कर रहे हैं तो उसके विशेष लिखने के अंतर्गत हम रहीम के दोहे का उदाहरण यहाँ विशेष में भी दे सकते हैं। और अगर हम रहीम के दोहे की व्याख्या कर रहे हैं तो हम विशेष के रूप में ये वाला दोहा एक उदाहरण के रूप में वहां लिख सकते हैं कि ऐसी मिलती जुलती बात कबीर ने कही है या ऐसी मिलती जुलती बात रहीम ने भी कही है। तो ऐसे उदाहरण अगर हम देते हैं और इस तरह से एक अच्छा वर्णन करते हैं, विशेष एक अच्छा लिखते हैं, तो विद्यार्थियों निश्चित रूप से हमें बड़े अच्छे अंक मिलने की संभावना होती है। विद्यार्थी विद्यार्थियों, जो अध्यापक है, परीक्षक है, वो इस बात को कभी भी इनकार नहीं कर सकता या कभी भी इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकता कि आपने विशेष में भी कितनी अच्छी तरह से लिखा है और कितना आपका ज्ञान है, कितना आपने ज्ञान प्राप्त किया है, पढ़ाई कितनी की है, तैयारी कितनी की है, इस बात को कभी भी वो छोड़ नहीं सकता, भूल नहीं सकता। इसलिए आपको अंक अवश्य अच्छे दिए जाएंगे। अगला दोहा है, यहू ऐसा संसार है जैसा सेवल फूल, दिन दिवस के के व्यवहार को झूठे रंग न भूली। तो यहाँ कवि सेमल फूल की चर्चा संसार के साथ कर रहा है। दूसरा है, मासी गुड़ में गड़ी रही संस रही लपटाई, ताली पीटे सिर धुने मीठे बोई बाई। तो यहाँ दोनों जो दोहे हैं उनके शब्दार्थ एक साथ यहाँ लिए जा रहे हैं। कहू यहू, तो यह सेवल फूल, एक सेमल नामक वृक्ष का पौधे का एक फूल होता है, वृक्ष का फूल होता है। तो फूल देखने में बड़ा सुंदर होता है और उसके अंदर रुई जैसा एक पदार्थ भरा रहता है और जैसे ही वो फल पकता है वो रुई सारी उड़ जाती है। दिन दस थोड़ा समय, व्यवहार व्यवहार मासी मक्खी या जीव, गड़ी रही धंस गई उसमें फंस गई, पंस यानी पंख लपटाई लिपट गए या सन गए, ताली पीटे जैसे मक्खी है वो किसी गंदी वस्तु पर बैठती है तो अपने पंखों अपने पिछले पंजों को आपस में रगड़ती रहती है, सिर धुने और कभी अपने सिर के ऊपर उन पंजों को लेती है तो सिर पीटना, पछतावा करना, मीठे मिठास या सांसारिक सुख, बोई फंस गई। ये कुछ शब्दार्थ हैं जिनका हम व्याख्या के अंतर्गत प्रयोग करेंगे। संदर्भ के अंतर्गत हमें ऊपर तो विद्यार्थियों वही बात लिखनी है कि दोहा कहाँ से संकलित किया गया है, कौन इसके रचनाकार हैं, इसके बाद किस के बारे में क्या बताया जा रहा है, संसार की क्षण भंगुरता के बारे में बताया जा रहा है, सांसारिक सुखों के अंदर फंसकर मनुष्य अपना जीवन नष्ट कर लेता है, वो यहाँ उसी का संदेश दिया गया है। व्याख्या में क्या है, कबीर कहते हैं कि ये संसार सेमल के फूल की तरह है। सेमल का फूल ऊपर से बड़ा लुभावना या बड़ा सुंदर होता है, उसके बाहर लाल रंग और रूप के कारण तोता उसे मधुर फल समझकर बैठता है और उसके पकने की प्रतीक्षा करता है। लेकिन जब वो पकता है तो उसमें एक रुई जैसा पदार्थ निकलता है और वह भी हवा से उड़ जाता है, तोता बेचारा निराश रह जाता है। तो संसार है वो सेमल के फूल के समान है, अर्थात इसी तरह से ये सारा संसार है, जीवात्मा है, वो इसमें रहती है, निवास करती है, इसके सुखों को भोगने के लिए प्रतीक्षा करती है, कुछ समय के लिए इस संसार के सुखों को भोगती भी है। लेकिन जैसे सेमल के फूल के अंदर से रुई निकलकर उड़ जाती है, वैसे ही इस भौतिक देह से निकल करके आत्मा भी उड़ जाती है।
तो संसार है वो कुछ ही समय का है। मनुष्य के लिए संसार बड़ा सुखद प्रतीत होता है, परंतु सांसारिक भोगों के परिणाम तय अंततः धोखा ही सिद्ध होता है। मनुष्य पछताता है और संसार से विदा हो जाता है। इसी तरह से दूसरे दोहे के अंदर भी कवि ने संदेश हमें इसी तरह का दिया है कि कबीर कहते हैं कि ये संसार है वो बड़ा छोटा है, दस दिन का है, अर्थात बड़ा छोटा सा संसार है और इसमें हमें अपने जीवन को व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। दूसरे दोहे में कवि क्या कहते हैं कि अन्योक्ति, अन्य उक्ति, अन्य के ऊपर की गई उक्ति जो वहाँ है नहीं उसके माध्यम से अपनी बात को कहा गया है। तो मक्खी यहाँ उपस्थित नहीं है, लेकिन मक्खी के माध्यम से कवि ने अपनी बात को रखा है कि मक्खी है वो मीठे गुड़ का स्वाद पाने के लालच में गुड़ पर चिपक जाती है और निकल नहीं पाती है। जब निकल नहीं पाती है तो उसके पंख गुड़ में सनकर बेकार हो जाते हैं, अर्थात उसके पंखों के ऊपर भी गुड़ चिपक जाता है, जिससे वो बिल्कुल भी उड़ नहीं पाती है। फिर वह अपने अगले पैरों को मलती है। जैसा कि मक्खी को बैठा हुआ हम देखते हैं विद्यार्थियों, जो उसकी क्रियाकलाप है उसी को कवि ने यहाँ लिखा है। सिर को धुन कर पछताती है, अपना सिर नीचा करके अपने अगले पंजों को सिर के ऊपर रगड़ती है, तो वो भी यहाँ जैसे वो पछता रही है, लेकिन मीठे के लोभ में फंस गई है और उस जकड़ से कभी निकल नहीं पाती है। वह गुड़ उसकी मृत्यु का कारण बन जाता है। विद्यार्थियों, सांसारिक सुखों की मिठास में इसी तरह से यहाँ अब कवि ने जो मर्म की बात कही है, जो हमें जो समझाना चाहा है, वो बात यहाँ है कि जीवात्मा भी है वो सांसारिक सुखों की मिठास में एक बार फंस जाता है, फिर उनसे मुक्त नहीं हो पाता। अतः कबीर मनुष्यों को सावधान कर रहे हैं कि ईश्वर से प्रेम करें, उसका स्मरण करें और इसी में हमारा कल्याण है, कल्याण का मार्ग इसी में निहित है। विशेष की बात करें तो पहले दोहे में कबीर सांसारिक सुखों को भ्रम बताते हुए ईश्वर की आराधना का संदेश दिया है। द्वितीय दोहे में अन्योक्ति अलंकार के माध्यम से, अन्योक्ति अलंकार वहाँ होता है विद्यार्थियों जहाँ किसी अन्य को माध्यम बनाकर बात को कहा जाए। जैसे मक्खी को माध्यम बना करके कवि ने जीवात्मा के लिए कहा है कि जैसे मक्खी मीठे गुड़ में फंस गई है, वैसे ही जीवात्मा भी इस संसार रूपी गुड़ में फंस गई है और इसके कारण हमें धोखा भी मिलता है। यहू ऐसा सेंबल फूल इत्यादि पंक्तियों में उपमा अलंकार है। दिन दस में अनुप्रास अलंकार है। शैली आलंकारिक और उपदेशात्मक है। अब विद्यार्थियों, यहाँ कबीर जी के दो पद भी संकलित किए गए हैं।
पहला पद है, काहे री नलिनी कुमलानी, तेरे ही नाली सरोवर पानी, जल में उत्पत्ति, जल में वास, जल में नलिनी तोर निवास, ना तली तपतिन ऊपरी आगी तोर हेत, कहु कासनी लागी, कहे कबीर जे उदिक समान ते नहीं मुए हमारे जान। अब यहाँ काफ़ी सारे कठिन शब्दों का प्रयोग इसमें किया गया। काहे अर्थात क्यों, नलिनी कमलिनी, और दूसरा अर्थ इसका जीवात्मा के लिए। भावार्थ क्या है? जीवात्मा को नलिनी कहा गया है। कुम्हिलानी अर्थात मुरझा रही हो, नाली नली जो डंडी जिससे पौधा अपनी जड़ से जुड़ा रहता है। तुम में ही, नलिनी का मतलब तुम में ही एक प्रतीकार्थ भी है। सरोवर, तालाब या परमात्मा, उत्पत्ति, उत्पत्ति या प्रकट होना, ये भी प्रकृति प्रतीकार्थ है इसका। जल, जल का मतलब पानी या परमात्मा दोनों ही है। वास रहना, स्थित होना, तोर यानी तेरा, निवास स्थायी रूप से रहना, तली तला पेंदा, ऊपरी ऊपर से, आगी कष्ट, आग यानी अग्नि, और दूसरा इसका मतलब अग्नि से मिलने वाला कष्ट, हेत प्रेम मोह, कहू बता, कासन अर्थ है किससे, लाग इसका अर्थ है लगा है, उदकी अर्थात जल, मुए अर्थात मरे, जान अर्थात समझ से। तो ये कठिन शब्दार्थ है जिनका, जिनके प्रयोग से हम व्याख्या करेंगे सारी। संदर्भ और प्रसंग में विद्यार्थियों देख लेते हैं। यहाँ संदर्भ और प्रसंग में कोई विशेष नई बात नहीं है। प्रस्तुत दोहे में दोहा हमारी पाठ्यपुस्तक सरयू से संकलित है, रचनाकार कबीर हैं। अब इसके बाद यहाँ क्या बताया गया है उस बात को यहाँ संक्षेप में लिख दिया गया है। कबीर आत्मा और परमात्मा की एकता के सिद्धांत पर बल दे रहे हैं। कबीर के मतानुसार आत्मा और परमात्मा एक ही हैं। सांसारिक विषयों के संपर्क में आकर जीवात्मा स्वयं परमात्मा से भिन्न समझ बैठती है, स्वयं को नाशवान समझते हुए मन मृत्यु के भय से दुखी रहती है। कि जब आत्मा इस भौतिक शरीर को धारण किए हुए रहती है तो उसे दुख रहता है कि एक दिन उसकी मृत्यु आ जाएगी, ये संसार छूट जाएगा, वो संसार में जो उसके लिए जो कुछ है उसके सब सगे संबंधी संपत्ति मित्र भाई सब उससे छूट जाएंगे। तो ये वाला भाव उसके अंदर आता है जिसके कारण आत्मा बड़ी दुखी रहती है। इसी तथ्य को कबीर ने नलिनी और सरोवर के प्रतीकों द्वारा इस पद में स्पष्ट किया है। तो अब पहले सामान्य अर्थ की बात की जा रही है विद्यार्थियों, उसके बाद हम प्रतीकार्थ की बात करेंगे। तो जो शब्दार्थ की बात पहले है, उसके बाद भाव क्या है, कवि क्या कहना चाहता है, उसकी बात करेंगे। तो देखिए सामान्य अर्थ कि हे कमलिनी तू क्यों मुरझा गई है, तेरे नाल में तो तालाब का जल विद्यमान है, जल मिलते रहने पर भी तेरे कुम्हलाने का क्या कारण है। जैसे कवि कह रहे हैं कि तेरी ही नाली सरोवर पानी, कि तेरे नाली के अंदर सरोवर का पानी है, तो फिर भी क्यों, तू क्यों कुमला रही है, तू क्यों मुरझा रही है? क्योंकि कमल जब तक पानी में रहेगा तब तक वो मुरझाएगा नहीं, लेकिन यहाँ कमल मुरझा रहा है और उस मुरझाते हुए कमल को देखकर कवि कहता है कि तू क्यों मुरझा रहा है, तू जल में ही सदा से निवास कर रही है। कवि कहता है जल में उत्पत्ति जल में वास, कि तेरी उत्पत्ति जल में हुई है और तेरा वास भी है वो जल में ही है। तोर हेत कहूँ कासनी लाग, जल में नालनी तोर निवास, के तेरा निवास जल में है और ना ताली तपती न ऊपरी आग, कि ना तो तेरी तली तपती है। कहती है ना तो तेरा तला, ना तो तेरा तला ही तपता है, अर्थात पेंदा तेरा गर्म नहीं होता है, ना ऊपर से कोई तुझ पर आग तप रही है, नहीं कोई आग ऊपर से गिर रही है, ना नीचे से तुझे कोई गर्मी मिल रही है, ना तेरा तला पेंदा है वो तप रहा है। इसके आगे है तो हेत कहूँ कासिनी लागी। कवि लिखते हैं कि कि फिर तू क्यों वियोग में मुरझा रही है या किसके वियोग में मुरझा रही है। आगे कवि कहता है कि तेरे लिए ही, तेरे प्रेम के कारण ही जो चारों तरफ घास फूस उगी हुई है वो तेरे लिए ही लगी हुई है, वो तुझे सहारा देने के लिए ही लगी हुई है। इसके अतिरिक्त कवि यहाँ जो कहना चाहता है कि कबीर कहते हैं कि जो ज्ञानी पुरुष अपने भीतर में के और बाहर के जल की एकता का ज्ञान रखते हैं, वे हमारे मतानुसार कभी मृत्यु के भय से पीड़ित नहीं होते हैं। परमात्मा की और परमात्मा की एकता जानने और मानने वाला कभी मृत्यु से भयभीत नहीं होता है। अब इसके अतिरिक्त जो प्रतीकार्थ है, प्रतीकात्मकता जो यहाँ आई है, उसके बारे में कवि कमलिनी के माध्यम से जीवात्मा को संबोधित करता है कि हे जीवात्मा, तू इतनी दुखी क्यों है, तेरा मन मुरझाया हुआ सा क्यों है, तू प्रतिपल परब्रह्म के संपर्क में रहती है, अर्थात ईश्वर के साथ आत्मा का संपर्क रहता है और उसी के कारण आत्मा है वो परमात्मा से मिलने के लिए व्याकुल रहती है, इसी के कारण ये नश्वर शरीर भी जीवित रहता है। तेरी उत्पत्ति परमात्मा से हुई है, अर्थात आत्मा जो है वो परमात्मा का ही एक अंश है। तू सदा परमात्मा के मध्य ही स्थित रहती है, कोई भी सांसारिक दुख तुझे कष्ट नहीं पहुंचा सकता। लगता है तू उस परब्रह्म के बिना किसी और के प्रति सांसारिक विषय वासनाओं में आसक्त है। देखिए विद्यार्थियों, यहाँ जो कवि ने ऊपर लिखा है कि काहे की नलिनी तू कुम्हलानी, कि हे जीवात्मा तू क्यों कुम्हला रही है, तू क्यों मुरझा रही है।
तेरे ही नाली सरोवर पानी, कि तू प्रतिपल ब्रह्म के संपर्क में रहती है। जिस तरह से कमल है अपनी नाल के माध्यम से पानी से जुड़ा रहता है, वैसे ही एक नाल के माध्यम से ईश्वर के प्रति एक अदृश्य संपर्क के माध्यम से आत्मा परमात्मा से जुड़ी रहती है। और जल में उत्पत्ति, जल में वास, जल में नलिनी तोर निवास, कि जल यहाँ है वो ईश्वर का प्रतीक है। तो कवि लिखता है कि तेरी उत्पत्ति ईश्वर से हुई है, तू सदा परमात्मा के मध्य ही स्थित रहती है। कोई भी सांसारिक दुख, जहाँ कवि ने लिखा है ना ताली तपती न ऊपरी आग, अर्थात कोई भी सांसारिक भौतिक कष्ट दुख ताप है वो तुझे नहीं सता रहा है। तोर हेतु कहूँ कासनी लागी। और कवि कहता है कि ऐसा लगता है कि जैसे तेरा तेरा जो ध्यान है, तेरा जो मन है वो कहीं और किसी और के अंदर आसक्त है। कहाँ कासिनी, कहाँ कि तेरा मन है वो कहीं और लगा हुआ है, कहीं और तू आसक्त हो गई है। इसके अतिरिक्त तेरे दुखी होने का और क्या कारण हो सकता है। अर्थात तेरा मन है या तू है इस सांसारिक भौतिक माया मोह में फंस गए हो, जिसके कारण ही तुम दुखी हो सकते हो, अन्यथा तुम्हारे पास दुखी होने का और कोई कारण नहीं है। कबीर का कहना है कि कमल दंड में स्थित जल और सरोवर का जल जैसे एक है, उसी प्रकार आत्मा और परमात्मा भी अभिन्न है। कमल है वो पानी में खिलता है, उस सरोवर का पानी और उस कमल को मिलने वाला, उस नली के माध्यम से मिलने वाला जल भी एक ही है, दोनों भिन्न भिन्न नहीं है। वैसे ही आत्मा और परमात्मा भी एक ही है। और जो स्वयं क्या है, अजर और अमर है, आत्मा कभी भी मृत्यु नहीं है, इसलिए उसे मृत्यु के भय से मुक्त रहना चाहिए। विशेष की बात करें तो कबीर ने अन्योक्ति के माध्यम से, अन्य उक्ति अर्थात कमलिनी के माध्यम से जीवात्मा को यहाँ समझाया है। पहले दोहे में मक्खी के माध्यम से समझाया था, यहाँ कमलिनी के माध्यम से समझाया है कि आत्मा और परमात्मा तो दोनों एक ही हैं, दोनों भिन्न भिन्न नहीं है। इसलिए आत्मा को जब तक परमात्मा की कृपा है तब तक उसे किसी भी तरह से दुखी नहीं रहना चाहिए। नलिनी जीवात्मा को जल परमात्मा का प्रतीक बताया गया है। आत्मा सांसारिक विषयों पर आसक्त रहती है, वह स्वयं को नाशवान समझते हुए दुखी रहती है। जब उसे परमात्मा से नित्य एकता का ज्ञान होता है तो सारे कष्टों से मुक्त हो जाती है। ये बात यहाँ सामने आई है। संपूर्ण पद में रूपकातिशयोक्ति अलंकार है, इसके अतिरिक्त अनुप्रास तथा अन्योक्ति अलंकार भी है। भाषा सधुक्कड़ी पचमेल है और प्रतीकात्मक शैली है। दूसरा पद है विद्यार्थियों यहाँ, संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबे उड़ा उड़ानी, माया रहे न बांधी रे। हित चित की दो थूनी गिरानी, हो बलिंडा टूटा, तृष्णा छानी परी घर ऊपरी, कुबुद्धि का भांडा फूटा, जोग जुगती कर संतो बांधी, निर्चु चुए न पानी, कूड़ कपट काया का निक्षा, हरि की गति सब जानी, आंधी पीछे जो जल बूढ़ा, प्रेमी हरि जन भीना, कहे कबीर भान के प्रकटे उदित भया तम सीना। तो यहाँ पर विद्यार्थियों ये एक पद लिया गया है कबीर का और काफ़ी सारे कठिन शब्दों का प्रयोग इसमें किया गया है जो हमें व्याख्या करने में बड़ी सहायता देंगे। तो कठिन शब्द हमें आने बड़े जरूरी है। टाटी, टाटी जिसे एक पर्दा भी कहा जा सकता है, टाट भी कहा जा सकता है, उड़ाई यानी उड़ा दिया, हित चित्त, चित्त की दो अवस्थाएं, विषयों में आसक्ति और बाही आचरण, द्विविधि या अनिश्चय की स्थिति, थूनी अर्थात खंबा, गिरानी गिर गई, बलिंडा बल्ली अर्थात जब हम छप्पर इत्यादि बनाते हैं तो एक दो तरफ दो खूंटे गाड़कर उसके ऊपर एक बल्ली रखते हैं मोटी, जिसके ऊपर वो छप्पर रखा जाता है, तो उसी के बारे में बताया जा रहा है। बीच का बेड़ा, तृष्णा, तृष्णा यानी तृष्णा या चाह, प्यास, छानी छप्पर, कुबुद्धि कुबुद्धि बुरी बुद्धि कुविचार, भांडा यानी बर्तन, जोग जुगती यानी योग की युक्ति, सोच विचार योग साधना, निर्चू निश्चय, बेफिकर निश्चय या बेफिकर, चुए चूना टपकना, पानी पानी, कूड़ कूड़ा या छल कपट, काया शरीर और मन, निक्षा निकल गया, हरि की गति ईश्वर का स्वरूप या कृपा, बूढ़ा उमड़ा या बरसा, जने अर्थात भक्त, भीना भीग गया या मग्न हो गया, भान सूर्य या ज्ञान रूपी प्रकाश, तम अंधकार, अज्ञान शीना तीक्ष्ण या नष्ट। संदर्भ एवं प्रसंग विद्यार्थियों उसी तरह से है जैसा पीछे हमने लिखा है। सिर्फ हमें यहाँ क्या बताना है कि इसमें कबीर ने मनुष्य के हृदय का उदय होने पर उसके समस्त दुर्गुणों के नष्ट होने का उल्लेख किया है। अब कवि हमें क्या बताना चाहता है? कबीर कहता है कि हे संतो, हमारे अंतर्मन में ज्ञान की आंधी हुई है और जब ज्ञान की आंधी आती है तो क्या होता है? इस ज्ञान की आंधी से हमारे मन की भ्रम रूपी टाटी को उड़ा दिया है, अर्थात मन में जो भ्रम थे वो ज्ञान की आंधी या ज्ञान के आने से वो सारे भ्रम दूर हो गए। माया के बंधन भी रोक नहीं पा रहे थे और वो ऐसी ज्ञान की आंधी थी जिसे मोह माया के बंधन भी नहीं रोक पा रहे थे। वो आंधी चली जा रही थी, ज्ञान का प्रकाश फैलता जा रहा था। भाव यह है कि ज्ञानोदय होने पर हमारे मन का भ्रम, माया का प्रभाव समाप्त हो गया है। हमारे मन रूपी घर पर तृष्णा रूपी छप्पर पड़ा था और द्विधा यानी अनिश्चय रूपी दो खंभों खंभे इसे साधे हुए थे।
कि हमारा जो मन रूपी घर है उसका जो छप्पर अर्थात उस मन रूपी घर की जो छत थी वो दुविधा या अनिश्चय रूपी दो खंभों पर वो छत टिकी हुई थी। वो छप्पर जो मन की ऊपर तृष्णा रूपी, प्यास रूपी, सांसारिक विषय वस्तुओं के प्राप्त करने का जो लोभ था, लोभ रूपी वो छत थी, वो दुविधा या अनिश्चय के दो खंभों पर थी। क्या करूं क्या न करूं के अनिश्चय के खंभों के ऊपर टिकी हुई वो तृष्णा रूपी छत थी। और जब वो प्रबल आंधी आई तो ये ज्ञान की उस प्रबल आंधी ने इन सबको गिरा दिया। इससे इन खंभों पर टिकी हुई मोह रूपी बल्ली टूट गई। खंभों पर टिकी हुई मोह माया की जो बल्ली थी वो टूट गई, बलिंडा टूटा। कवि ने लिखा है कि मोह बलिंडा टूटा, कि मोह रूपी बलिंडा, मोह रूपी जो बल्ली थी वो टूट गई। भाव यह है कि ज्ञानोदय होने से हमारे मन की द्विधा और मोह नष्ट हो गए। यह बल्ली टूटते ही तृष्णा रूपी छप्पर भी गिर पड़ा। जो तृष्णा रूपी छप्पर था वो नीचे गिर गया। और जो हमारी कुबुद्धि थी, बुरे बर्तन रूपी जो बुरी बुद्धि रूपी जो बर्तन थे, भांडे थे, वो सब फूट गए, अर्थात हमारे बुरे विचार हैं वो सारे नष्ट हो गए। अब हमारे अंदर ज्ञान का प्रकाश आ चुका है। संतो अब की बार हमने घर पर संतोष रूपी नया छप्पर बड़े यत्न से ढका और बांधा है। यहाँ कह कवि कहता है, जोग जुक्ति कर संतो बांधी, निर्चू चुए न पानी, कि इस बार हमने बड़ी योग और युक्ति से, बड़े तरीके से इस नए घर के संतोष रूपी इस छप्पर को या छत को हमने बांधा है और इसमें निश्चित रूप से एक बूंद भी पानी नहीं टपकता है। अर्थात इसमें लोभ, मोह, मद, विषय वासना रूपी पानी है वो बिल्कुल भी एक बूंद भी नहीं टपकता है। अर्थात सांसारिक विषय वासना अब हमारे मन के अंदर नहीं आते हैं। सांसारिक विषय वासना हमारे हृदय को लेश मात्र भी प्रभावित नहीं करते हैं। मन में ज्ञान के आगमन से हमें हरि के स्वरूप का ज्ञान हो गया है और मन का सारा कूड़ा करकट दुर्गुण साफ हो गए हैं। हरि की गति अब जानी, कि अब हमने हरि की गति को जान लिया है, अर्थात हरि की गति को जान लिया है, उसे हरि हमारे हृदय में प्रवेश कर चुका है, इस बात को हम समझ गए हैं, इसलिए हमारे दुर्गुण है वो चले गए हैं। ज्ञानोदय के पश्चात प्रेम भक्त हृदय प्रभु प्रेम की वर्षा से भीग गया है। आंधी पीछे जो जल बूढ़ा प्रेम हरि जन भीना, कि वो जो प्रेम रूपी ज्ञान रूपी आंधी आई थी उसके बाद जो वर्षा हुई है, उस वर्षा से प्रभु के प्रेम की जो वर्षा हुई है उससे हमें हरि ज्ञान का प्रकाश है, हरि ने जो ज्ञान दिया है, ईश्वर ने जो हमें ज्ञान दिया है, वो ज्ञान हमारा हृदय उससे भर गया है। ज्ञान रूपी सूर्य के उदय से अज्ञान रूपी अंधकार पूर्णतः नष्ट हो गया है। कि कहे कबीर भान के प्रकटते, कबीर दास जी कहते हैं कि भान अर्थात ज्ञान रूपी सूर्य के प्रकट होने से उदित भया तमशीना, कि उसके उदित होने से सारा जो अंधकार है, तम अंधकार अंधकार सारा नष्ट हो गया है। विशेष की बात करें तो स्वभाव के दुर्गुणों से मुक्ति पाने के लिए कबीर उपाय बताते हैं कि हमें ज्ञान रूपी सूर्य का उदय हमारे हृदय में होना चाहिए, तभी स्वभाव के दुर्गुण मिट सकते हैं। इसके अतिरिक्त विद्यार्थियों, कबीर स्वयं को राम की दुल्हन और परमात्मा की विरहिणी के रूप में प्रस्तुत करते हैं। पद में सांग रूपक रूपक तथा अनुप्रास अलंकार है, प्रतीकात्मक शैली है, भाषा में तद्भव शब्दों का और साहित्यिक झलक विद्यमान है। तो विद्यार्थियों, ये था हमारा आज का दूसरा और अंतिम सत्र, जिसमें हमने कबीरदास के कुछ दोहे और पदों का अध्ययन किया। इस संपूर्ण पाठ की पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रश्न उत्तर भी उसमें आपको साथ में मिल जाएंगे। अगर डॉक्यूमेंट्री अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो डॉक्यूमेंट्री में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।